वेरी वेरी गुड इविनिंग तू आल अफ यू तो डियर स्टुएंट आज की क्लास का बहुत एक इंपॉर्टन टॉपिक डिसकस करने जा रहे हैं टॉपिक का नाम जैसे कि आप अपने सामने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं जुमेट्रिक मीन अब आपके मन में सबसे पहले सवाल तो ही आया है कि सच जिमेट्रिक मीन क्या है और इसको हम क्यों पढ़ रहे हैं और जिमेट्रिक मीन इससे पहले हम आर्थमेट्रिक मीन आपने पढ़ाया में तो आर्थमेट्रिक मीन और जिमेट्रिक मीन में क्या डिफरेंस हैं आर्थमेट्रिक मीन के इंपॉर्डने मैं अच्छे देख सोंज में आ जाएगा अब जुमेट्रीक मीन ना क्या मतलब है सवाल ये है तो आए एक एक जामपल से समझते हैं पहले कि आपको जुमेट्रिक मीन और अर्थमेटिक मेन की मैं बात कर लेता हूं देखिए आज की क्लास का टॉपिक आपका है जुमेट्रिक मीन जुमेट्रिक मीन और आपके मन में एक सवाल अर्टमेट्रिक मीन के बारे में भी चल रहा है उसके उपर भी लिख लेते हैं अर्टमेट्रिक मीन तो बच्चे जुमेट्रिक मीन और अर्टमेट्रिक मीन क्या होता है एक एक्जामपल से समझते हैं एक्जामपल लेते हैं मेरे पास पे कोई दो अबजर्वेशन है लाइक एक observation 2 है और एक observation 8 है यहाँ पर भी same example लेता हूँ कि मेरे पास हैं दो observation है एक 2 है और एक 8 है यह दो observation है तो अगर मैं यहाँ पर arithmetic mean निकालता हूँ तो generally क्या होगा कि arithmetic mean में हम क्या करेंगे sum जो data है उसका sum करेंगे 2 प्लस 8 ठीक है और means आपके पास में जो data है लाइक एक A है और एक B है इसका sum करोगे कितने नमरों observation है तो आपके पास में क्या जाएगा आपके पास में arithmetic mean आ जाएगा आपका तो arithmetic mean क्या आएगा आपका आपके पास में 2 प्लस 8 and divided by 2 तो arithmetic mean equals to आपका 10 by 2 and arithmetic mean equals to आपका 5 चैनल है arithmetic mean जब topic हमने start किया था तो बड़ी गहराई से इसके merit, be merit, importance हर चीज को हमने पढ़ाता हूँ नुमेरिकल तो हमने बात में discuss किये थे बट आज फिर भी जब geometric mean की बात आई है तो थोड़ा सा मैं आपको arithmetic mean बतायता हूँ आप ऐसे निकाल रहेते हैं कि data को collect करो collect करने का जितने लोगों से collect करा उन सब में उन data को equally share कर दो जो each के sharing में आएगा वो आपका arithmetic mean है arithmetic mean basically क्या है कि किसी group को represent करने वाला है कि number है for example कोई मुझे से पूछे कि sir आपी class कितने यंग है तो मेरे class कितने यंग है तो मेरे पास में 5000 student है अब 5000 बच्चों के बारे में मैं बताने के लिए bad गया उनकी age को तो ना तो वो सुन पाएंगे और नहीं मैं बता पाऊंगा तो इस information को कैसे deliver किया जाए तो हो सकत तो इसके लिए क्या possibilities है कि मैं अपने सभी बच्चों की age का sum करके number of students दिवाइड कर दूँगा तो एक on an average एक age आ जाएगे like 19 years तो मुझे मालूम है सारे action में 19 years के नहीं है ये मैं भी जानता हूं लेकिन सब इसके आसपास है क्योंकि एक idea ही तो लेना है group का तो मैं 19 years एक average age calculate करें मेरा 19 years आया तो समझ जाएगा मेरे पास कितने यंग बच्चे हैं इसलिए हम arithmetic यूज कर रहे थे तो basically geometric mean का भी यही काम है जो कि arithmetic mean का काम है होता है ना आक जैसी कभी-कभी आप जो है चाय पीने के शौकीन है चाय नहीं मिला कोई बात कौफी से काम चला लिया सब्सितू्ट हो गया Pepsi मांगा पेffसी नहीं है तो आपने कोक से काम चला लिया जो substitute है तो इसी तरीके से arithmetic mean का substitute आप कह सकते geometric mean का मतलब जो काम arithmetic mean करती है same यही काम आपका geometric mean करेगी geometric mean एक ऐसा data है जो कि पूरे group को represent करेगी अब आप कहोगे सार जब इसके लिए arithmetic mean था ही तो geometric mean सीखने की जुरुत क्या है तो बचे arithmetic mean basically क्या होता है कि वो किसी एक individual data से पूरा का पूरा arithmetic mean influence हो जाता है for example यह कह रहा है on an average लोग जो है पांच के आसपास है बड़ आप देखिए का जड़ा एक data बहुत छोटा हो गया और एक बहुत ज़्यादा बढ़ा हो तो आपकी class के जितने भी students होंगे वो सबके सब 5-6 मैंने hardly एक साल में इसी के nearby ही होंगे सबकी age आप भी मानते हैं यहां arithmetic mean सही है क्योंकि जो group को represent करने डेटा निकलेगा वो actual में group को represent कर रहा होगा लेकिन जब डेटा इस तकी से करता है कि कोई बिल्कुल down है कोई बिल्कुल up है तो वहां पर देखें क्या कह रहा है कि सबके सब लवा 5 के आसपास है लेकिन 5 तो इससे भी दूर है और 5 इससे कफी कम है तो 5 के आसपास तो दोनों में से कोई ली निकला तो जब डेटा बहुत ज़्यादा वहरी करता है तो वहां पर arithmetic mean उतने सही तरीके से अपने group को represent नहीं कर पाता है तो वहां पर geometric mean ज्यादा accuracy रखता है अपने पास में कैसे अब यह क्या होता है इस क्यार में अभी फिलाल आपको ज़्यादा कुछ नहीं अभी आगले टाप्रिक आगा तो formula वगरा में direct करके बताऊँगा हर एक बात बताऊँगा patience रखिए बच्चे हर एक बात geometric mean basically क्या है geometric mean में आपके पास में लाइक यह है और यह बी है तो आप यह कर सकते हैं एंटू भी कि जिमेट्री भी ने सबका multiplier अंडर रूट कि दो हैं इसलिए basic पूरा formula क्या हों मद्दू हो आभी आपको फार्मला तो यह होता है इसका कि जो होता है जो observation है उनको multiply करो और जितने observation है पावर वन बाई जितने observation है यह होता है जो metric mean का basic formula यही रहता है जो data है उसको multiply करो और जितने डिटा है पावर वन बाई एन तो geometric mean खार इस सवाल को solve करता हूँ तो दो गुणा आठ और पावर वन बाई टू हो जाएगा और geometric mean की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो आपके पास में टू इंटू एट और इस वन जिमेट्रिक mean की बात करें तो आपका 16 और उसका root क्या जाएगा च तो आप देखिएगा चार थोड़ा सा ज्यादा रिलाबल नंबर हो गया क्योंकि दो के नीरेस्ट आ गया तो इसके लिए जो है लेकिन बेसके दिखा जाए तो कोई खास फरक नहीं पड़ता है तो जो काम आपका अर्थमेट्रिक mean कर रहा है जो काम आपका अर्थमेट्रि मीन आपको सुंझ में अच्छे से आ गया है, अजिए六 मीन का आपको अग오 में खीए मिट्रिक मीन का अगर मैं फारमुला देता हूँ आपको तो फारमुला आपके पास मैं पता लगए क्या है और लेकाえば आपके आ सस्व घृत्र तो स्मार्टम्यूर्प स समझ जाओ पर पा बात में करता हूं आपको इंडिजियोग सीरीज के उपर तो इंडिजिव सीरीज में डीटा जोड़ी थोड़ी आपके पास तो यह है अब्जिरवेशन नमबर आपके पास ज्यादा हो सकते हैं फॉर एक्जामपल आपके पास कुछ data है x1 x2 x यह n तक है तो आप किस तरह के से geometry mean निकालेंगे this one clear है लेकिन इस geometry mean में अगर आप देखते हैं अगर आप इसको ऐसे निकालते हैं मैं आपको यह बता हूँगा आपके मैंने में बात आ रहे हुआ सब्सक्राइब आपको इसके डेरिवेशन में एक चीज और समझेगा एक तो यह फॉर्मला बिल्कूल सही है कि दूसरी बात आप यह समझेए है कि जमेंट्रिक मीन एक पूस्टू क्या होगे आप मारे पास में एक डेटा वन इन्टू डेटा टू इन्टू डेटा थ्री सो ओन डेटा एन एन डेश्टू पावर वन बाई एन यह आपका ठीक है बच्चे हाँ जी अब देखेगा क्या करेंगे आपको पता है कि पावर को नीचे कैसे लिखर के आते हैं आपको यह बात अच्छे से पता होगा बच्चे कि कोई अगर आप इसको लॉग से मंटिप्लाय कर दोगे तो लॉग क्या करता है इस पावर को नीचे उठाकर के लिए आता है तो थ्री लॉग एक्स हो जाएगा इस बात को समझेगा क्लियर है तो एक बाद धान नकिएगा कि आपके पास में एक्स की पावर थ्री है और अगर इस पावर से पावर में तो पावर को में नीचे लेकर आँगा तो बट मैं अपनी मर्जी से लॉग कैसा लगा सकता हूँ तो कुछ भी लगाना है कुछ भी एड करना है कुछ भी सब्टेट करना है कुछ भी डिवाइड करना है आप कुछ भी कर सकते हैं बट कंडिशन यह है कि आपको both side करना पड़ता है यह नहीं आप एक side करने प्रिमर्ची से both side करने से impact neutral हो जाता है clear है बच्चे तो इसलिए मैं यहाँ पर log लेकर आऊँगा तक यह power नीची आए तो मुझे फिर both side करना पड़ेगा log this one geometric mean और यहाँ पर मेरे पास में log में लगाऊँगा तो power 1 by n और यह क्या हो जागा मेरे पास में log x1 into x2 into x3 so and xn इस बात को आप समझते है clear है और दूसरी तरफ आप इस बात को भी समझे कि आपके पास में log geometric mean का आप निकाल रहे हैं और one by n आपका आगया आपको यह भी बात पता होने चीए log के बारे में कुछ बाते है एक तो यह आपको पता होने चीए कि like for example x raise to power n है तो log लगा देने से क्या हो जाएगा n log x हो जाएगा पहली बात कि दूसरी बात कि लॉग कि आपके पास में a into b है तो क्या होता है यह यह आपका log a प्लस log b हो जाता है जितनी requirement भी उतनी जानकारी दूँगा बस ठीक है log a into b है तो क्या हो जाएगा आपका log a प्लस b तो उसी तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास में this one log एक्स वन प्लस लॉग एक्स टू प्लस इसी तरीके से लॉग एक्स एंड यह होगा आपका ठीक है बच्चे हां जी समझ रहे हैं बच्चे बातों को अब आगे आप देखेंगे कि आपके पास में क्या रहने वाला है है लॉग जमेट्रिक मीन इक फुल स्टू वन न और यहां पर क्या रहने वाला आपका समिशन ओफ लॉग एन ठीक है लोग एन तक का आपका समिशन होगा न। एक्सफ़न एक्सटू एक्स ट्री लोग एन तक समिशन होगा दैन उसके बाद आपका क्या होगा यह तो वन बाइक टू चलिए इसकंदर डाल देते हैं अगो है कि है लोगया अब मुझे तो जमेंट्रिमेंन निकालना मुझे मुझे यहाँ पर लॉग Sk senior mean एकॉल्स तो यह लोग यहाँ जाएगा तो निचा जाएगा इसको हम ़ोलते ऊंद तो यह दिन वि projets कि तो तो इंटि-लोग क्या होगे हमारे पास में एंटी लॉग इक्वल्स टू समिशन आफ लॉग एंड अपॉन एंडिस वन तो एक आपके पास में ये एक फॉर्मॉला और आ गया अब दोनों फॉर्मॉले सा आपकर दोनों ही तरीक आपकर ठीक है दोनों में से कोई सा भी आपका गलत नहीं है ख्लेरे बचे चलिए अब मैं बात करता हूँ सवाल के उपपर अब कोईशन में आपके लिए चैलिंजिस क्या आने वाले हैं पहले अगर मैं कोईशन को ले लूँ फाइंड अजिसके इसका आपको जिमेटरिक मीन आपको निकालना है क्लेरे बच्चे एक बिल्कुर सिंपल एक्जामपल लेता हूं दोनों तरीका आऊँगा दूसरा तरीका आला फिर आपके लिए ज्यादा बैटर रहने वाला है ठीक है दोनों तरीका समझ लीजिए आप तो दूसरा फॉर्म लाकर समझ में आपको आ गया है तो वह मेरे साथ सो ज्यादा बैटर जाए ठीक है कि आपको सबसे पहले लॉक की वैलू नहीं पड़ेगी फिर भी चलिए देखिए क्या है मेरे पास में डेटा एक डेटा मेरे पास में हाँ जी बच्चे तो डेटा के है मेरे पास में जो एक्स है वो मेरे पास में है टू पूर एट ट्वेल सिक्स्टीन और ट्विंटी फोर एंट ट्विंटी फोर ठीक है बच्चे अगर आप इसको सॉल्व करते तो क्या मैंने बताया था आपको जो मेंट्रिक मीन का जो एक सिंपल मैथड था जो मेंट्रिक मीन इक्वास सू सभी डीटा का मल्टिप्लाइ करो यहां ठीक है तो इंक्या एट टो इंटू टैने की सिंपलाइब द्विंटा को मल्टिप्लाइ करने का इनि पना आपको नो record किंटेविशhone है x2 into x3 and xn तक का वो क्या फॉर्मॉला दिया है आपको is to power 1 by n ठीक है तो उसी के according ही जे metric mean हम निकाल रहे हैं यहाँ पर कि 2 multiply by 4 multiply by 8 जितने भी data हैं सभी data को आप क्या करो आप multiply कर दो और data को multiply करने के बाद जितने number of observations है पावर मैं आपको डालो तो आपके 1234566 डाल दिया अब आपके लिए चैलेंजर सब ठीक है बेस को तो multiply करना हमारे आसान है हम कर लेंगे calculator है हमारे पास में लेकिन पावर कैसे solve करें चलिए पहले बेस को तुड़ करें पर पावर मैं सिखाता हम वो कैसे करेंगे पावर आप किस तरीके से करेंगे वह बात की बात है पहला बेस करें क्या गया टू इन्टू 4 इंटू 8 इन्टू 12 इन्टू 16 इन्टू 24 तो क्या result है आपका आपके रिजल टाएट 294912 रेश्टु पावर कितना है आपका बन बाइ सिक्स क्लेरे बच्चे यहां तक आपको समझ में आया है मैं दोनों मैंसर्ट से करके दिखाऊंगा आपको अब बताएंगे जिए आपको समझ में आया है है जो मेंट्रिक में रिश्टु पावर वन बाइ सिक्स है कर यहां पर लोग से भी सॉल कर सकते हैं आप लेकिन आपको लॉक की वैल्यू आने चेहों मैं सिखाऊंगा अभी आपको दो मैंसर्ट निकल जाते हैं बोस साइट टेकिंग लॉग यह वन बाइ सिक्स एन लॉक की व इंकाल लीजिए एक बार आप देख लेंगे उसके बाद में आपको उता हूंगा कि पावर जो है कैसे आपने सॉल करना है है हां जी देखेंगे देखें तो आपको सबसे पहले स्टैप बन क्या करना है आपको स् secular करेंगे मैं किर रहा हूं है मैं स्टैप बन करें को आप सबसे पहले रूट को आप कितने टाइम्स करें आप फिक्स एए आपको 12 टाइम्स की करना है है क्लिर मच्चे इसको 12 टाइम्स ही आपने करना है तो जैसे कि आपके पास में लूट करने किसका 294912 इसको रूट कितनी करना है आपको 12 लार करना है तो е एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, ठीक है, तो बारा बार आपने रूट करा, अब बारा बार रूट करने का आपको क्या करना है, step two, step two, minus one कर, minus one करना है इसमें से, और उसके बाद आपके पास में equals two का sign दबा देना है, तो इसमें से बस क्या करना है, minus one and equals two, ठीक है, step number three, यह बास लिख रहा हूं, समझेगा, step number three, आपको divided by power करना है, power क्या है, six, divided by power six and equals two, तो divided by क्या करना है आपको, आपको divided by and करना है, और आपको इसके बाद equals two का sign दबा देना है, clear है बच्चे, step number three, step number four, step number four, आपको क्या करना है, multiply and equals two, कितने बार करना है, आपको 12 times कर देना है, 12 times कर देना है, तो बस multiply and equal, यह एक हुआ, दो, तीन, चाथ, पाँच, छे, साथ, आठ, इस तरीके सापने करना है, इसमें एक, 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 एक मिस्ट्रीक होई है बच्चे, पहले, एक सिके, step number four में plus one करना है, आपने, ठीक है, और step number five में क्या करना है आपको, step number five में आपको multiply and equals to करना है, आपको कितनी बार करना है, आपको 12 times करना है, ठीक है बच्चे, क्लियर है, कोई doubt है तो पूछिए, पहले, क्लियर है, आप मैं करके दिखाता हूँ इसको, क्या से करना है, first of all क्या आपके पास पर, two, nine, four, nine, two, nine, four, nine, one, two, यह आपका एक number है, ठीक है जी, मैं root 12 times करूँगा, आपको calculator रूट का sign होगा, बारा बार, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, ठीक है, जो रिजल्ट आ है, इसमें हम आपके पास, value मत दिखा, अपने स्टप्स को आप focus करें, then minus one करूँगा, minus one, कर दिया, अब उसके आद मुझे क्या करना है, divided by n, six, अब मुझे क्या करना है, उसके आद प्लस, बन, अब मुझे क्या करना है, multiply and equals to, multiply and equals to, यह एक हो गया, ऐसे ही, दो, ती, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तो रिजल्ट क्या है मेरे पास में, geometric mean का, geometric mean का result आए मेरे पास में, 8.180, यह मेरा final answer रहा, तो यहां से आपको किसी भी तरीके से, आपको बच्चे, log और anti-log की need नहीं हुई, लेकिन exam है, वहां तो आपके knowledge को check करेंगा, कि आपने direct कैसे कर दिया है, तो यहां पर मैंने direct आपको inverse power solve करते हैं, आपको मैंने यहीं सिखा दिया, ठीक है बच्चे, यह कुछ past steps से इसको follow कर लेजी, आप power solve कर सकते हैं, लेकिन फिर भी चलिए, exam से हैं, तो exam में question आपका कै कैसे move हो जाएगा, मैं उसकी बात करता हूँ, जर इस बात को आप समझें, कि exams में question basically आपको क्या करना पड़ सकता है, कि जैसे आपके पास में क्या आया, geometric mean आया, geometric mean equals to 294912 raise to power 1 by 6, तो आपको क्या करना पड़ेगा, taking both side log, log geometric mean, वही कहानी आ जाएगी आपके पास में, चीक है बच्चे, तो इसलिए आपके पास में जो एक तरीका है, उस तरीके को मता रहा हूँ, same question आपको कैसे करना है, लेकिन आपको पहले log की value लेनी सीखनी पड़ेग पहले बच्चे, आप लोग की value लेनी सीख लीजिए, जैसे आपके पास में है, find the value of, find the value of, log1234, यह आपके पास में है, क्या आपके पास में, log1234, इसको basically है ना, आप log की value कभी भी निकालो, तो सबसे पहले आपके पास में एक group यह रहता है, इसको हम बोलते है main column, क्या है यह, यह main column है, 12, clear है बच्चे, और इसको हम बोलते है mean, एक यह है, पहले दो के बाद, इसको हम बोलते है mean, clear है बच्चे, और उसके बाद हम इसको mean, या फिर इसको हम difference भी बोलते हैं, ठीक है main column, और इसको फिर difference, और हम जो last हमारे पास हैं बच्चा क्या, last हमारे पास हैं बच्चा यह, तो पहले दो digit को ले लेंगे अगर आप, तो वो आपका main column है, बीच वाला difference, और इसको हम क्या बोलते हैं, यह क्या हो गया, यह difference हो गया, और यह क्या हो गया, यह आपका mean difference है, ओलडी खैर मैंने इसके बारे में, पिछली समेस्टर में पढ़ाया हैं, बड़ कोई बात नहीं, जिनको नहीं आता जोने हैं, बच्चे हैं, वो वो सीख लेंगे, तो क्या हो कि हमारे पास है main difference, अब आ न तो ऐसे देखना आपको यह प्राइल्लम होगी आप यहां की पीछे कर देखिया है तो यह आपके लॉक्ट टेबल है तो लॉक्ट टेबल आपको मिलेगा उग्जाम में इसकी हल्प आप लेंगे तो यहां पर आपके पास वे इसे 12 है मैं आपको यह हाइलाइट कर देता हूं कि जो चीज दिखा रहा हूं उसी को दिखाऊंगा भी मैं आपको ठीक है हम हम है तो क्या है मेरे पास में बाकी चीज़ देखिएगा आप कि मैं बस इसमें चीज़ दिखा रहा हूं उसको द्यान से समझे गरे मैं आपको वैल्यू किसके निकालना नहीं आपको ला दwh है दो टुट्रीफोर ठीक है बच्चे कि रहें किसकी वैल्यू face old Ю ऑन टुट्रीफोर तो सबसे पहले आपके पास में लाइन केवाले क्या बैने की तो में और 12 पे आपको 3 स्टेप जाना है, अंदर जाना है, इसका मतलब क्या होता है? Difference का मतलब आपको उसी कॉल्म के अंदर एंट्री मारनी है, तो आपको 3 स्टेप आना है, यहापर तीन पर आना है, इसी पे रहना है बाप में, तो यहाँ पर आपके पास में तीन पर आपने एंट्रे मारा, आप यहाँ पर आच चुके है, क्लेरे बच्चे, बास समझे, तो आपके पास में क्या आच चुका अभी तक, आपके पास में आच चुका यहाँ पर, जीरो, एट, यह सारे पॉइंट में होते हैं, जीरो, एट, डबल नाइन, क्या आगए आपके पासे हैं भी तर, जीरो, एट, डबल नाइन, clear है, थ्री भी हो गया, अब आपको क्या, फोर में जा रहा है, तो फोर मतलब की mean difference, mean difference कहां से होता है, यहां से होता है, जो 1, 2, 3, 4, 5 है, फोर्थ पे जाना है, तो आपके पास है, जो mean difference होता है, तो आपको उसमें 14 क्या कर लेना है, आपने add कर लेना है, तो बस आपका result क्या बना, आपका result बच्चे बना, 9, 4, 13, 1, और 10, और 11, और 1, और यह 9, और यह 0, तो क्या बना आपके पास में, 0, 9, 1, 13, यह आपके पास result बना, clear है बच्चे, अब यहाँ पर आप देखेंगे, यह आपके पास में कितने digits थे, total, 1, 2, 3, 4, कितने digits थे आपके पास में, total 4 digits था, ठाना, तो उसमें से आप 1 minus कर दो, तो 4 digits था, तो उसमें से आप क्या करो, 1 minus कर दो, बस, last step है यह, तो क्या बच्चेगा, आपको 3, तो यह आपके पास में, final, आपका इसकी value है, जितने digit पे काम कर रहे हैं, उसमें से आप 1 minus कर दो, बास समझे हैं नहीं समझे, clear है बच्चे, कोई doubt, पहले एक बड़ देख लो, क्या कर रहा है मैंने, log कैसे निकालते हैं, anti-log कैसे निकालते हैं, मैं दोनों चीज़ सिखाऊंगा आपको, done, तो अब next question जैसे आपके हमारे पास में है, यह संज में आगए आपको, clear है, किस तरी के सामने करा, मैंने उस तो करके दिखा दिया आपको, दूसरी बात है, find the value of log 12.34, क्या है, decimal में, log, log 12.34, ठीके बच्चे, तो यहां पर आप देखेंगे, log table, तो वही, 12 पर 3 जाना है पहले, तो 12 पर 3 जाओगे, तो 0, 8, 9, 0, 8, 9, आपका जाएगा, 0, 8, 9, तो क्या आएगा आपके पास में, 0, 8, 9, और आपका 4 पर क्या है, 14, तो 4 पर क्या आपका, 14, हमने भी निकाल था ना, तो उसको मैं add कर देना है, जो mean column है, वैसे, point को avoid करो, पूरी तरी किसे आप, कुछ मिसल्व नहीं point करो, वैसी करो, 9, 4, 13, 10 और 1, 11, और 1, 9, और 0, हाँ जी, point से पहले कितने digits से, point के पीछे पहले 2 digits थे, इसमें से 1 minus कर दो आप, तो क्या बचेगा आपका, 2 digits से, अब एक minus करोगे, तो क्या बचेगा आपका 1, तो यह this one, यह आपके पास में answer आगया, बास समझे बच्चे, clear है, point का कोई भी लेना देना आपका नहीं है, तो find the value of this, तो similar आप करोगे, log 1.234, point को avoid करो, आप पहले simply log 1, 2, 3, 4 की आप अपनी value निकालो, तो आप value निकालेंगे, तो पहले 12 पे 3, तो 12 पे 3 आपका 0, 8, 9, 0, 8, 0, 8, 9, 0, 8, 9, line, 0, 8, double line, और उसके बाद आपके पास निकालो, पहले 4 पे आपका 14, similar वही करना है, आपने point को avoid करो, 13, 10 और 11, 13, और 1, 9, 10, और 11, और 1, आपका 9, और आपके पास में क्या हुआ, 0, ठीक है, कितने point है, इस digit से पहले, तो ये 1 point है, तो इसमें से आप क्या करो, 1 minus कर दो, कितने digit से point से पहले, एक digit है, उसमें से 1 minus कर दो, 0, ठीक है, तो अब यहाँ पर आपके पास में क्या जाएगा, 0 point this, तो ये आपके पास में, ये आपका answer है, तो log की value निकालनी पहले आपको आगे, clear है, आए, कुछ और example देखते हैं हम पहले, कि बच्चे, log 1 की value कैसे निकालोगे, ठीक है, ये आपको दिख रहा अच्छे से, मैं यहाँ पर एक space लेना चाहता हूँ, वो कैसे लो, क्यूंकि अगर ये छोटा करा तो फिर आपको दिखेगा नहीं, चल लो, कोई बात है, इतना तो खरी सकते हैं, हम, ठीक है बच्चे, यहाँ पर अब कुछ सवाल ऐसे हैं, जैसे कि मैं आपका log 1 निकाला जाबता हूँ, अब आप बोलोगे सार, log 1 कैसे आएगा, देखी कैसे आएगा, क्या आप ले सकते हो, log 1 को, कम से कम तीन डिजिट चाहिए, और मैक्सिमम आप चार डिजिट का निकाल सकते हैं, तो चार डिजिट वाला तो सिखा दिया, ठीक हैं, लेकिन तीन डिजिट तो चाहिए चाहिए, बढ़ यहाँ पर एक यह डिजिट है, तो आप क्या होगा, तो आपके पास में तीन डिजिट मनाने के लिए पॉइंट के बाद दो जीरो लगा दो यह तो अभी वही बात है कोई फरक्टूरी बढ़ा लेकिन तीन डिजिट आपका हो गया तो क्या देखना है आपको पॉइंट आवोइड करो दस पर जीरो देखना है आपको लॉग में तो आपको लॉग में दस पर जीरो देखना है तो क्या वैल्यू आई आपके पास में दस पर जीरो देखोगे तो आपके पास में लॉग वन की वैल्यू मैं बात कर रहा हूं कि चीए बच्चे दस पर जीरो जीरो और उसके बाद कितने का पॉइंट है आपके पास में एडिज का पॉइंट है तो एक माइनस करको तो जीरो पॉइंट देश्पा तो लोग टैन की वैल्लू क्या है जीरो लॉग टू की वैल्लू यह सुझ मैं आपको आए निया है बताएज़ ज़रा हुआ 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 है हुआ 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 है एक सेकेंड होल्ड करें हुआ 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 है तो कैसे निकालेंगे अब तो तीन डिजिट तो कम से कम चाहिए तो क्या करोगे टू पॉइंट जीरो जीरो तीन डिजिट बना इसी तरीके से लॉग ट्वेंटी वन की वैलो निकालोगे लेकिन तीन डिजिट मिनीमम चाहिए हमें तो क्या लिखोंगा मैं इसको लॉग 21.0 तीन डिजिट के लिए अब मुझे 21 पी जीरो देखना है 21 बाइगा मेरे पास में एकीस पी जीरो आएगा मेरे पास में जीरो पॉइंट 322 इकीस पी जीरो तो 32 वह दो ये 21 पे 0 21 यह आ गया किते डिजिट एंप पॉंट से पहले दो डिजीट है तो इसमें से मैं एक माइनस करेंगा है तो जोए गाए तो आप किया जाएगा यहां पर वन पॉइंट 3222 यह मेरे पास में लॉग 21 की वैल्यू है तो आपको मैंने सिंगल डिजिट में लॉग की वैल्यू दो डिजिट में लॉग की वैल्यू और चाट डिजिट में लॉग की वैल्यू तिन डिजिट में लॉग की वैल्यू तो सुझ में आपको आ गया किस तरीके से आप लॉग इस चीज को फिनिश कर दूंगा geometric mean को बस एक बार आपको वैल्यू आ जाए geometric mean दस मिनिट का भी topic नहीं है बस एक बार लॉक की वैल्यू करना सीख लो इस classes को देखना revision करना और कोई problem आती ही तो जरूर पूछना मिलते हैं बच्चे फिर next class में